प्यारे बच्चों, अब हम महाकवि तुलसीदास जी द्वारा रचित रामचरितमानस के कुछ पदों को देखेंगे, जो कि धनुष भंग के समय के हैं, जिनके बाद सीता जी का स्वयंवर होता है। उदित उदयगिरि मंच पर रघुवर बाल पतंग, विकसे संत सरोज सब हर से लोचन भृंग। तुलसीदास जी कह रहे हैं कि जब धनुष यज्ञ के मांगलिक अवसर पर अपने गुरु विश्वामित्र जी के साथ श्री राम जी धनुष यज्ञ जहाँ हो रहा है, ये धनुष भंग का जो आयोजन जहाँ किया जाना है, उस मंच पर आते हैं तो ऐसा लगता है मानो उदित उदयगिरि मंच पर कि उदयाचल रूपी पर्वत पर रघुवर बाल पतंग कोई बाल रूपी सूर्य का उदय हो गया हो। वो बाल रूपी सूर्य कौन है? वो बाल रूपी सूर्य स्वयं श्री रघुनाथ जी ही हैं, राम जी ही हैं। जैसे ही राम जी उस मंच पर आए तो उस मंच को उदयगिरी पर्वत की संज्ञा दी है और रघुनाथ जी को बाल पतंग पतंग माने सूर्य, छोटे सूर्य की संज्ञा दी है। तो कह रहे हैं कि ऐसा लगा कि उदयगिरी मंच पर सूर्य का उदय हो गया हो। उनके आने से क्या हुआ? विकसे संत सरोज सब हर से लोचन भृंग। जब राम जी आए तो उनके आने से सरोज माने कमल, तो संत रूपी जो कमल थे वो खिल उठे। संत रूपी कमल खिल उठे और हर से लोचन भृंग, भृंग माने भौरा, और उनके नेत्र रूपी भौरे हर्षित हो गए। अर्थात जब राम जी मंच पर खड़े हुए तो उनकी शोभा ऐसी थी मानो प्रातः काल का बालक सूर्य के उदय के पश्चात बुद्धाचल पर विराजमान हो गया हो, और उनके उदय होने से सभी सरोवरों में कमल खिल गए हों, अर्थात संत रूपी कमल सब खिल गए। अब आगे कह रहे हैं, नृपन के आसान नासी, बचन नखत अवलीन प्रकाशी। जो राजा उस यज्ञ में आए थे, धनुष यज्ञ को तोड़ने के लिए आए थे, तो उन राजाओं की जो आशा रूपी रात्रि थी कि हम इस धनुष को तोड़ देंगे और सीता जी को ब्याह लेंगे, वो नष्ट हो गई, नासी नष्ट हो गई। वचन लखत अवली न प्रकाशी, अवली माने समूह, नखत माने तारा, नक्षत्र, और उनके वचन रूपी तारों के समूह था उसका चमकना बंद हो गया। जो पहले बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे वो सब बातें शांत हो गई, अर्थात वो चुप हो गए। आगे <clears throat> मानी महीप कुमुद सकुचाने, कपटी भूप उलूक लुकाने। मानी अभिमानी महिप माने राजा थे, वो कुमुदनी के समान सकुचा गए, संकुचित हो गए। और जो कपटी भूप माने राजा, जो कपटी भूप थे, वो उल्लू की तरह कहीं जाकर छुप गए। भय विशोक कोक मुनि देवा, बरसे सुमन जनावे हैं सेवा। और देवता और मुनि शोक रहित हो गए। बरसे सुमन जनावे सेवा, और वे फूल बरसाकर अपनी सेवा प्रकट कर रहे हैं। गुरुपद बंद सहित अनुरागा, राम मुनि सन आयुष मांगा। और जब उन्होंने देखा राम जी ने कि धनुष को तोड़ने का समय हो गया है तो प्रेम सहित गुरु के चरणों में सिर नवाया। गुरुपद बंद सहित अनुरागा, प्रेम सहित गुरु के चरणों में सिर नवाया और राम मुनि सन आयुष मांगा। और जो अन्य मुनि बैठे थे, उन सबसे उन्होंने आयुष माने आज्ञा मांगी। उसके बाद सहजे ही चले सकल जग स्वामी, मत मंजुवर कुंजर गामी। उसके बाद श्री राम जी सुंदर मत वाले श्रेष्ठ हाथी की चाल से स्वाभाविक ही चले। ऐसा नहीं कोई उन पर बोझ हो, कोई उनको परेशानी या दिक्कत मन में शंका हो, ऐसा कुछ नहीं था। सहज ही चले, बड़े सहज भाव से सकल जग स्वामी, पूरे जग के स्वामी, मत मंज बर कुंजरगामी। मानो बहुत सुंदर हाथी बड़ा मदमस्त होकर स्वाभाविक चाल से चल रहा हो। चलत राम सब पुर नर नारी। जब राम जी धनुष की ओर बढ़ रहे हैं, उसको तोड़ने के लिए बढ़ रहे हैं तो उनके चलते समय पुर नर नारी, सभी जनकपुर के नर और नारी क्या कर रहे हैं? पुलक पूर तन भय सुखारी। उनके मन पुलकित हो गए और उनका मन रोमांच से भर गया और वो सब सुखी हो गए। बंद पितर सुर सुकृत समारे, जो कुछ पुण्य प्रभाव हमारे। और मन ही मन प्रार्थना करने लगे, बंद पितर अपने पूर्वजों को, सुर देवताओं को प्रार्थना करने लगे कि सुकृत माने हमारे कुछ अच्छे कर्म हों, जो कुछ पुण्य प्रभाव हमारे, कुछ हमारे पुण्य का प्रभाव हो तो क्या हो? तो शिव धनु मृणाल की नाही, तोरे राम गणेश गुसाही। तो इस शिव धनुष को, हे गणेश जी, हे गोसाई जी, इस शिव धनुष को भगवान राम कमलनाल, मृणाल माने कमलनाल की भांति तोड़ डालें। अर्थात उनको इस धनुष को तोड़ने में कोई भी दिक्कत का सामना न करना पड़े और बड़े सहज भाव से ही वो उस धनुष को तोड़ दें, क्योंकि सभी ये चाह रहे थे कि सीता जी का विवाह केवल राम जी से ही हो। तो इस तरह आपने देखा, जब राम जी उस धनुष यज्ञ के मंच पर आए हैं और धनुष को तोड़ने के लिए जा रहे हैं, वहां तक का वर्णन इस पद में दिया गया है।